हमेशा से मेरे मन में एक सवाल आता था क्रिकेट जो है वो लेदर बॉल से ही क्यों खेला जाता है जबकि जो टैनिस बॉल होती है वो जादा सेफ भी होती है और सस्ती भी मिलती है क्रिकिट का जो खेल है वो सबसे पहले 6 दिन के लिए होता था जिसमें एक मैच खेला जाता था 6 दिन तक टैनिस की बॉल यूज नहीं की जा सकती क्योंकि टैनिस की जो बॉल होती है उसकी लाइफ जादा से जादा 40-50 ओवर की होती है जबकि जो लेदर की बॉल होती है उसकी लाइफ लगबग 150-200 ओवर्स की होती है टैनिस बॉल के साथ प्लेयर्स कभी भी बाउंस का अंदाजा नहीं लगा सकता वहीं लेदर बॉल से बाउंस हमेशा एक जैसा ही रहता है लेदर बॉल से स्विंग और सीम करना बहुत जादा असान है वहीं टैनिस बॉल से ऐसा करना काफी मुश्किल है या ये कहें कि ना के बराबर है टैनिस बॉल को दूर तक मारना काफी मुश्किल होता है और ये धीरे ट्रावल करती है इनी फैक्ट्स की वज़ा से जो लेदर की बॉल है वो क्रिकिट को खास बनाती है ऐसे ही फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करें फैक्ट्री